मेरे पास ना खाने को था, ना कुछ पैसे थे, मेरी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, तो मैं क्या करूगा। ये लेकर आया है, डे एन्यूलम यानि राष्ट्रिय शहरी आजिवी का मिशन, जिसने बेरोजकारों को रोजकार से जोड़ा, उनके दर्द को समझा, उनकी पेड़ा को महसूस किया, देश की राजथानी दिल्ली के सभी 11 सिलों में कामियाबी की नई कहानी लिख रहा है, एन उन लोगों को रोजकार दिया, जिनके पास उनर्तो था, लेकिन कोई काम नहीं था, उन लोगों को आसरा दिया, जिन्होंने कुरोना में अपने परिबार वालों को खो दिया था, और अब उनके सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया था, उन लोगों के लिए नए नास्ते खोले जो मदद की उमीद में ठक हार कर बैठ कए थे। NULM का प्रयास है कि ज्यादा से ज्यादा लोग स्वरोजकार की दिशा में आगे पढ़ें और अपने दम पर अपनी आजी विका को चला सकें। इस मिशन के तीन महत्वापूरण कॉंपोनेंट है। पहला कॉंपोनेंट है Social Mobilization and Institution Development यानि की SMNID इसमें State Urban Livelihoods Mission शहरी गरीबों को खासकर महिलाओं को स्वयम सहयता समो यानि SSG से जोड़कर मदद कर रहा है। महिलाओं स्वयम सहयता समो बना कर अपने लिए विकास के नए दरवाजे खोल रही हैं। अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिला पा रही है। पूरी दिल्ली में ऐसे स्वय सहयता समो दूसरी महिलाओं को भी आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। कठ पुतली कॉलनी में चल रहे स्वय सहयता समो की महिलाओं हाथ से बने हुए शोपीज तयार कर रही है। ये तमाम शोपीज इनके हुनर को तो दर्शाते ही हैं। इनके लिए रोजी रोटी का माध्यम भी है। इस मिशन का दूसरा कॉंपोनेंट Employment Through Skills Training and Placement यानी ESTNP है। इसमें शहरी गरीबों को मुफ्त स्किल ट्रेनिंग देकर रोजगार या फिर स्वरोजगार के लिए तयार किया जा रहा है। हसारों लोग स्किल ट्रेनिंग ले रहे हैं। डेटा एंट्री, मेक अप, प्लम्बिंग और फैशन डिजाइनिंग जैसे स्किल के माध्यम से हजारों लोगों ने अपने भविश्य को सबारा है। अपने आपको रोजगार से जोड़ा है। वर्षा रानी ने यहीं से स्किल ट्रेनिंग ली और देखते ही देखते उनकी दुनिया बदल गई। स्वासाहता समहो बनाने और प्रशिक्षन लेने के बाद अगर कोई अपना काम शुरू करना चाहता है, तो उसे लोन की जरूरत पड़ती है। NULM उनकी इस सरूरत को भी पूरा कर रहा है। तीसरे कॉंपोनेंट सेल्फ इंप्लॉइमेंट प्रोग्राम यानि की SEP के तहट सरकारी बैंक से इन लोगों को सस्ती दरों पर कर्स दिलवाया जा रहा है। NULM के कर्मचारी इनके स्वरोसगार के प्रस्ताबों को सुनते हैं और बैंक से संपर्क कर इनको लोन दिलाने में मदद करते हैं। लोन लेकर स्वरोसगार से जुड़ने वाले लोगों की भी एक लंबी फेहरिस्थ है। मंटू जौधरी भी एक ऐसे ही व्यक्ति हैं। लोगडाउन के कारण परिस्थितियों से हारे हुए मंटू के जीवन को NULM ने एक नया मोर दे दिया। लोगों के लिए NULM ने अनेको रास्ते खोल दिये हैं। दिल्ली में किनर समाज के लोग भी NULM की योजनाओं से लाब उठा रहे हैं। NULM के द्वारा समय समय पर आजिवी का मेले का आयोजन कर। शेहरी युवाओं को उनके हुनर और रुची के आधार पर रोजगार के अच्छे अवसर मोहिया कराए जा रहे हैं। युवाओं में इन आयोजनों के प्रती काफी उत्सहा देखने को मिलता है। सफलता की ऐसी सैक्डो कहानिया है। NULM इन लोगों को स्वरोसकार से जोड़कर आत्म सम्मान से जीना और काम्याबी की रह पर आगे बढ़ना सिखा रहा है। अदीद को भुला कर इन में नया विश्वास जगा रहा है। अगर आप भी ऐसे हालाद से गुजरे हैं। आपके सामने भी रोजी रोटी का संकट खड़ा है। और आप किसी मदद के हाथ का इंतिसार कर रहे हैं। तो अपना हाथ बढ़ाईए। हमारे टोल फ्री नंबर पर आपकी एक कॉल हो सकता है आपकी संदगी बदल दे।